एक समय की बात है, एक राजकुमार और राजकुमारी थे। एक भयानक तूफान में उनका जहाज डूब गया और वे एक अनजान पर जा पहुंचे। महल वापस जाने का रास्ता उन्हें नहीं मिल रहा था। हर दिन राजकुमार जंगल का नक्शा बनाने की कोशिश करता तो वहीं राजकुमारी जंगल से फल फूल लाती। रास्ते में उन्हें खतरनाक सांप और जंगली बिल्लियां भी मिली, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। हफ्तों बीत गए, मगर महल का कोई पता नहीं चला। एक शाम निराश होकर राजकुमारी जंगल में रोने लगी। तभी उसे एक सुनहरी तितली दिखाई दी। वह तितली बोल सकती थी। उसने राजकुमारी को बताया कि महल दूर पहाड़ों के पीछे छिपा है। तितली ने उन्हें एक खास नदी का रास्ता बताया जो सीधे महल तक जाता था। राजकुमार और राजकुमारी खुशी से झूम उठे। उन्होंने तितली को धन्यवाद दिया और नदी के किनारे चल पड़े। कई दिनों की यात्रा के बाद उन्होंने दूर एक चमकता हुआ महल देखा। वह उनका अपना महल था। खुशी के आंसू लिए वे महल के द्वार तक पहुंचे। महल के सैनिकों ने उन्हें पहचाना और उन्हें अंदर ले गए। राजा रानी अपनी खोई हुई संतान को वापस पाकर खुशी से फफक पड़े। महल में जश्न का माहौल छा गया। भले ही उन्हें बहुत सारी मुश्किलें झेलनी पड़ी, लेकिन आखिरकार वे अपने घर वापस आ ही गए।